हेलो फ्रेंड्स, welcome है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। कैसे हैं आप सब? आप सब बहुत अच्छे होंगे। अब तो नवरात्र ख़त्म हो चुके हैं, आप सोच रहे होंगे मैं क्यों दिखा रही हूँ। ये हैं हमारे कानपुर के आ, मम्मी पापा जी ने जो स्थापना करी थी देवी की, उसमें देखिए ये नवग्रह हैं, माता जी हैं और बहुत सुंदर कलश में हमारे जवारे हुए हैं। जवारे कहते हैं जितने ज़्यादा बड़े हों उतना शुभ माना जाता है। तो बहुत ही अच्छे जवारे निकले हैं, उधर नवग्रह की स्थापना करी थी। और फिर मैंने व्रत के लिए बनाया था आलू, मूंगफली, टमाटर वगैरह से जो सेंधा नमक डाल के बनाई जाती है आलू की सब्ज़ी। उसके लिए मैंने ये लिया मूंगफली के दाने, मिर्च, हरी धनिया, टमाटर और आलू उबले हुए, घी लिया है और सेंधा नमक लिया है। सो पहले सबसे पहले घी डालूँगी, उसके बाद अगर आप जीरा ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, मैंने नहीं किया क्योंकि मेरे पास जीरा सही नहीं था। और फिर मैंने ये ग्रीन चिली डाली है, फ्राई किया है और फिर ये मैंने टमाटर डाल दिया है। तो टमाटर को थोड़ा पकने के लिए हम नमक पहले ही ऐड कर देते हैं। तो मैंने ये सेंधा नमक वन टेबल स्पून ऐड किया है, जिससे टमाटर हमारे अच्छी तरीके जो टाइटपन होता है ना, थोड़े मुलायम पड़ जाएँ तो खाने में ना सही रहता है। तो ये देखिए अब मेरे धीरे धीरे से मुलायम पड़ रहे हैं। अगर दोस्तों किसी भी सब्ज़ी में टमाटर में अगर नमक पहले डाल देंगे ना तो वो अच्छे से मुलायम पड़ जाते हैं। सो ये अब धीरे धीरे से आ, मेरे टमाटर मुलायम पड़ गए। फिर मैंने जो अपनी उबली हुई आलू थी उनको इसी में मिक्स कर दिया, जिससे कि प्रॉपर तरीके से नमक मिक्स हो जाए। सेंधा नमक, कोई नमक खाता है कोई नहीं खाता, तो आप टोटली स्किप कर सकते हैं नमक। अगर आप बनाना चाहें तो सेंधा नमक स्किप कर दें, बाकी ऐसे बनाएं तो भी अच्छी लगेगी। मेरे यहाँ मम्मी तो नहीं खाती हैं तो वो नहीं नमक खाती तो ऐसे ही बना लेती हैं। सो अभी प्रॉपरली सब कुछ मिक्स हो गया है। Then इसमें हम भुजे हुए मूंगफली के दाने डालेंगे। दोस्तों बहुत ही अलग टेस्ट आता है मूंगफली के दाना डालने से, आप कभी भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा लगता है। और इसके बाद फिर मैं ये नींबू ऐड करी हूँ। खट्टा खट्टा खाने से ना बहुत टेस्टी लगता है, पर्सनली मुझे बहुत टेस्ट लगता है। अब ये आलू हमारे बन के रेडी हो गई हैं। मैंने इसमें धनिया से ऊपर से डाल दिए धनिया पत्ती है, जो कि डेकोरेशन में बहुत अच्छी लगती है और इसकी स्मेल ना खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। सो दोस्तों ये हो चुका है बन के रेडी आलू, धनिया, टमाटर, मिर्च और मूंगफली के दाने से बनी। और मैं ये एक गिलास अपने लिए चाय ली हूँ। बस बाय बाय, टेक केयर।